जो complete lines करने थी poems की वो की थी आज हम बच्चो play with words part करेंगे जिसमें क्या है add E or A to complete the words words दे गए हैं इनके बीच में miss है letter आपको इनमें A या E को fill करके इनको complete करना है देखना है इसमें E आएगा या A आएगा लेट स्टार्ट G-R-I-N-S G-R-I-N-S बच्चो ये poems में इसे ही लिए गए words है सारे तो हमने पढ़े भी हैं हमको पता भी है तो G-R के बीच में क्या हैगा A ये क्या था? grains था grains means दाना आगे S-N-D हमें पता था S-N-D S-N-D का क्या बीच में क्या हैगा A-S-A-N-D S-N-D means मिटी आगे C-H-R तो C-H इसके साथ में बच्चो डबल E आएगा C-H-E-E-R चियर next and last H-R-T तो बच्चो H-R-T हमने points पढ़ी है हमें पता है कि ये क्या है? heart है और heart की spelling क्या होती है? H-E-A-R-T तो इसमें E और A दोनों आएंगे बीच में अच्छा अब आगे करते हैं आगे P-L-S-N-T तो ये क्या बनेगा बच्चो pleasant word है और इसकी spelling क्या होती है? P-L-E-A-S-E-N-T तो E-A और E आएंगे इसमें आगे O-C-N तो ये तो शुरू में ही था poems के क्या word है? O-C-N और इसक में क्या बनेगा? O-C-E और A-N आगे D-D-S तो बीच में क्या आएगा? Double E deeds and last B-S-T तो बीच में क्या आएगा बच्चो E क्या बने गई है? फिर best अब आगे देखते हैं राइटिंग फन है How can you show your love towards other हम दूसरों से अपना प्यार कैसे जिदाते हैं? राइट फियो संटैंस इन दे स्पेस गिवन बिलो यहां पर जो स्पेस दिया गए आपकी बुक में भी होगा आपको वहां पर कुछ लाइन ने लिखनी है बच्चो मैंने लिखी हुई है अगर आप और लिख सकते हो तो और लिख लेना अगर फाइफ लाइन साप